हेलो फ्रेंड्स, आज हम कैलकुलेटर में जीटी बटन का यूज़ समझते हैं। जनरल केस के अंदर हम एफ आई एक्स आई के अंदर क्या करते हैं, F I into X I that means ten into one करते हैं, टेन इंटू वन, फिर टेन लिख देते हैं अलग से, फिर हम ऑन प्रेस करते हैं, फिर नाइन इंटू फोर लिखते हैं, फिर थर्टी सिक्स लिखते हैं एंड सो ऑन। फिर हम लास्ट में sigma F I X I का टोटल करते हैं। तो कई बार ये मेथड बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाती है, तो उसके अंदर हम कैलकुलेटर में एक बटन जीटी का यूज़ करके ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से कर सकते हैं। हमारा टाइम भी सेव हो सकता है इसके अंदर। Let us see how to use the button of GT. F I X I that means आपको क्या करना है, ten into one then press equal to. यहाँ टेन आने के बाद आप टेन यहाँ लिख दोगे and you will not press on button. आप ऑन बटन प्रेस नहीं करोगे, आप डायरेक्टली प्रेस करोगे nine into four, nine into four then press equal to thirty six. Don't press on, see आप ऑन प्रेस करोगे तो जीटी बटन का यूज़ नहीं कर पाओगे। फिर क्या आएगा, eleven into five, fifty five, just write down here, don't press on. फिर फिफ्टीन इंटू सिक्स, चेक करो ninety, then seventeen into eight, one thirty six, then ten, five into ten, five into ten, fifty, then thirty three into twelve, that means three ninety six. अभी आपका एफ आई एक्स आई का डायरेक्टली टोटल चाहिए तो you have to just press G T, तो आपका टोटल डायरेक्टली सेवन सेवन थ्री आपको मिल जाएगा। अच्छा, आपको एक बार चेक करना है कि ये सही है कि नहीं, तो लेट अस चेक, हम चेक भी कर लेते हैं। Ten plus thirty six plus fifty five plus ninety plus one thirty six plus fifty plus three ninety six. If you check the total is tallied. तो इसके अंदर आपको डायरेक्टली टोटल मिल जाता है, आपको फिर से काउंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इससे आपका टाइम सेव हो पाएगा। Thank you friends.